हेलो जी, राम राम जी, और सब कैसे हो? पहले तो खुले मौसम का नज़ारा ले लो। आज मौसम बहुत बढ़िया था तो मैंने सोचा आज बाहर जाके वीडियो बनाऊं, क्योंकि अंदर पसीना पसीना होगा, मेरा बुरा हाल हो जाए, आधी बात मैं भूल भी जाऊं क्या बताना था क्या नहीं पसीने में। तभी आज बनेगी बाहर वीडियो, क्योंकि आज मौसम हो रहा बारिश का। यूं पता नहीं आवेगी या नहीं, पर मौसम हो रहा है, खुश हो ही रहे हैं। उम्मीद पर दुनिया कायम है तो हम भी हैं। बाट देख रहे राम की, इससे नहीं करना जो कुछ करना है, हमारे अंगल आए तो कुछ होता नहीं है, ठीक है। तो भाई आखिर मैंने एक फौजी से शादी क्यों की, पहली बात तो ये है। मेरे पास इतने सारे कमेंट आते हैं, आपने एक फौजी से ही शादी क्यों की, क्या आपकी लव मैरिज है या अरेंज मैरिज है, कितने साल हो गए आपकी शादी को। तो आज जो भी क्वेश्चन होंगे भाई मैं अपने से रिलेटेड ही बताऊंगी इस वीडियो में, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना, स्किप मत करना और कमेंट किया करो अच्छे अच्छे, ताकि आपके कमेंट का आंसर मैं दे पाऊँ। और इससे जो पहले वाली वीडियो थी मैंने आंवला जूस के ऊपर बनाई थी भी, बहुत सारी मेरी बहनों को स्किन की और हेयर की बहुत सारी प्रॉब्लम हो रही थी, तो बार बार मुझसे कमेंट करके पूछ रही थी कि दीदी स्किन पे ये हो गया, पिगमेंटेशन हो गई, पिंपल्स हो गए हैं, हेयर फॉल हो रहा है। तो मैंने आंवला जूस के ऊपर बहुत अच्छी वीडियो बनाई, तो उसको भी जाके आप जरूर देखो भाई, जिस जिसको ये प्रॉब्लम स्किन और हेयर से रिलेटेड बहुत अच्छी वीडियो, उसको बहुत सारा प्यार दो जैसे आप मेरी और वीडियो को देते हो। तो भाई आज बताते हैं कि भाई मैंने क्यों की फौजी से शादी, क्या मुझे फौजी इतने पसंद थे, मतलब ऐसा क्या था भाई फौजी कि मैंने मतलब एक झटके में ही हाँ भर दी। तो आज इन सारे क्वेश्चंस का आंसर दिया जाएगा। तभी जैसे ही सबको पता भी माँ बाप अपने बच्चे के लिए हर अच्छे से अच्छा रिश्ता ढूंढते, अच्छे से अच्छा परिवार ढूंढना है। कोई ये नहीं सोचता कि भाई उसकी बेटी दुखी हो या परेशान हो। हर माँ बाप ये सोचता है कि भाई उसकी बेटी अच्छे घर में जाए। और एक बेटी का दुख ऊंचे चार हो जाए चाहे पाँच हो जाए तब तक नहीं होता अगर उसने अच्छे मिल जाए तो, लेकिन अगर अगले परेशान करें तो भाई उस माँ बाप का जीना भी मुश्किल हो जाता है, उन्हें एक एक रात काटनी मुश्किल हो जाए, भी अपनी बेटी के बारे में बहुत चिंता करने लग जाते हैं वे। तो भाई तो यहाँ पे बेटी का दुख हो जाता, वो बेटी किसी ने दुखी नहीं करती कि वह रात में उठ कर खावा है। तो भैया हम जैसे दो बहनें हैं, एक भाई है हमारा, मैं बड़ी हूँ घर में, भाई मेरा बीच वाला है, बहन मेरी छोटी है मेरे से पाँच साल। तो हम दोनों बहनों की शादी हो गई है और भगवान की दया से भाई मतलब अच्छे कर्म कर लो, कुछ कर लो कि भाई भाई हमें आगे वाले बहुत अच्छे मिले दोनों बहनों को, कि भाई मेरे माँ बाप बहुत मतलब शांति की रोटी खा ला, भाई हमारी तरफ से चिंता मुक्त है कि हाँ भाई भाई मेरी बेटी अच्छे घर में गई हुई है। मतलब पैसा सब कुछ नहीं होता, मेरी मानो तो भाई पैसा सब कुछ नहीं होता, इंसान बढ़िया होना चाहिए। अगर घर में कलेश होना तो उस पैसा भी कोई काम करनी, जब उन्हें बर्तन वाली ही नहीं होगी, उसने शांति नहीं होगी, तो उसने क्या करना है पैसे का। तो सबसे मेन बात है कि परिवार अच्छा होना चाहिए, समझने वाला होना चाहिए उसको।
मेरा मानना तो यही है देखो। और मेरी वीडियो का ना बुरा मत होना, कई कमेंट आ जाते कि दीदी ये है वो है। देखो मैं किसी के ऊपर वो नहीं करती, मैं अपना बताती हूँ कि मेरा ये मानना है, आपका क्या मानना है। देखो सबकी सोच एक जैसी नहीं होती, तो आप कमेंट कर दिया करो, अच्छे अच्छे उल्टे सीधे कमेंट मत किया करो, ठीक है। मैं किसी के ऊपर वो नहीं करती, मैं सिर्फ अपना बताती हूँ कि भाई मेरा ये मानना है ना। मैं ये कहती कि भाई आपको ये करो वो ना करो, नहीं, मेरा कोई मतलब नहीं, मैं सिर्फ अपना बताती हूँ, अपना एक्सपीरियंस जो मुझे अच्छा लगता है मैं वो शेयर करती हूँ आपके सामने। तो भाई जैसे मेरी शादी हुई थी, मैं ट्वेंटी फाइव ईयर्स की थी, पच्चीस साल की थी उस टाइम पे। और मेरे जो पापा थे, जैसे मेरी ग्रेजुएशन हुई, फिर मैंने भाई कोर्स वगैरह किए एक दो साल कंप्यूटर का भी, तो फिर पापा जैसे ढूंढने लग गए, बड़ी मैं ही थी घर में सबसे, तो भाई ढूंढने में भी टाइम लगता है। वो तो देखो किस्मत की बात होती है, भाई एक किसी को पहली बार में देखने से मिल जाता है, लेकिन कहीं ज़्यादा अंडाता तो मैं उन्हीं लड़कियों में से थी जिसने मेरे पापा को बहुत अंडाया फिरा लड़का ढूंढने के मामले मेरे पापा तीन साढ़े तीन साल भाई चक्कर काटते रहे काटते रहे काटते रहे, आज यहाँ जाना आज वहाँ जाना है, कहीं हाइट नहीं मैच होती थी भी, कहीं नौकरी नहीं मिलती थी, मतलब। लेकिन देखो माँ बाप तो हर एक चीज़ देखता है भी, जब शुरू में अपनी लड़की किसी को देता है कि भी हर एक चीज़ हो मेरी बेटी भाई अच्छे से मतलब रहे, कि भी लड़का भी मैच का हो, नौकरी भी हो, किले भी हो, ये हर कोई देखता है। देखो ये हमारी हमारी नहीं है, हर कोई ये सोचता है कि भी उसकी बेटी अच्छे घर में जाए। तो जैसे पापा ने बहुत कम से भी कम बीस बाईस लड़के पापा ने देखे, नहीं समझ में आया भाई, बस ये कि या तो संजोग नहीं था या वो टाइम नहीं था, वही बात होती है, ठीक है। तो जैसे ही पापा बहुत घूम लिए फिर लिए, लास्ट में आकर तो बोले छोरी एक का तो जिंगा जाऊंगा ना ओड़े तेरा रिश्ता पक्का करके आऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाता ना, बहुत अंडा लिया हूँ मैं। तो वहाँ ठीक है पापा, मैं क्या मना करूँ, जो अपना अच्छा लगा कर लियो। तो भाई जैसे इन्हें देखना है पापा ये फौज में थे, लेकिन पापा हमेशा कहा मैं फौजी का नहीं ब्याहूंगा अपनी छोरी ने, फौजी का नहीं ब्याहूँ, बहुत बहुत दिन बाहर रहा है, मैं फौजी का नहीं ब्याहूंगा अपनी छोरी ने। पता पता नहीं पापा कहता भी मैं नहीं ब्याहूंगा फौजी का, नू था। बहुत टाले भी पापा ने रिश्ते पर, पता नहीं यहाँ क्यों कहा अगर भाई किस्मत की बात थी, संजोग की बात थी कि भी मिलना ही था। तो जैसे यहाँ पापा देख के गए, सब कुछ भाई ठीक था, नौकरी भी थी भाई सही, मतलब परिवार भी छोटा है, जो हर कोई माँ बाप चाह हर एक चीज़ थी। तो घर जाकर मम्मी तो बोले कि भाई मैं देख आया हूँ, हाँ भाई ये है कि भाई मतलब थोड़ा मतलब ये है कि भाई और सब कुछ ठीक है, नौकरी भी है, हाइट भी है, थोड़ा है कि भाई लड़का लड़की के ना मतलब मैचिंग सी नहीं बैठ रही भाई, जो मतलब मेरी छोरी के लिए छोरे की मैचिंग नहीं बैठ रही, थोड़ा सा मतलब उन्नीस बीस का मतलब है कि भाई जितनी मतलब भाई यार माँ बाप को अपनी बेटी सुंदर लग है कि भी वो मैच नहीं है, और मैंने सारा काम ठीक लग गया। तो मम्मी ने समझा, लेकिन मम्मी के मन में पता नहीं मतलब कहा कर ना माँ तो माँ अभी पॉजिटिव वाइब्स आ रही थी कि ना यू रिश्ता मेरी बेटी खातर बहुत बढ़िया है, कोई बात नहीं, उन्नीस बीस सब मचाला है, हर कोई एक जैसा नहीं होता, परिवार बढ़िया है, नौकरी लग रहा है, मेरी छोरी ने दुख नहीं होगा, तू याड़ा कर दे आँख मिच के, मैं कहूँ हूँ मेरे कहता मन है मतलब वो दिख रहा है कि हाँ भैया मेरी बेटी सुखी रहोगी। तो पापा बोला देख लो छोरी तो पूछ लो एक बार, क्योंकि हमारे में है ना भी इतना मतलब वो नहीं ओपनली नहीं है भैया हम हमारा परिवार देखो। तो पापा पापा मम्मी ने मेरे से पूछा, मैं बोली भाई फ़ोटो देख लिया था मैंने, क्योंकि फ़ोटो भेज दिया था ना माँ मम्मी ठीक है जो आपने ठीक लगा भाई देखो आगे तो किस्मत है, शक्ल शुक्ल तक किसी का कुछ नहीं होता कि भाई शक्ल तनु पता चल जाए इसके करेक्टर का भाई कैसे रखा किसी नहीं। हाँ भाई देखो जो आपने ठीक लगा कर दो। मम्मी बोली देख भाई मने तो ठीक लगे, मैं चलो आपने ठीक है तो मन्ने भी कोई दिक्कत ना है। तो भाई जैसे तो भाई फिर मैं मेरे को देख के गए इनके घर वाले तो हो गया अपना रिश्ता पक्का। हाँ भाई लेकिन हमने एक दूसरे को फेस टू फेस कभी नहीं देखा, ना उन्होंने मुझे देखा ना मैंने उनको देखा। हालांकि वो आए हुए थे, पापा ने तो बोल दिया था कि भाई अगर लड़का आना चाहो तो आस का हमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन नहीं के थोड़े शर्मीले से थे कि भाई ना जो मेरे माँ बाप करेंगे वही ठीक है। तो भाई हमारा रिश्ता हो गया पक्का ना। फिर हमने कभी फ़ोन पर बात की, हमारा दो तीन महीने रिश्ता रहा, तीन साढ़े तीन महीने ना कभी उनने मेरे पास फ़ोन करा ना भाई हमने मैंने किया, कभी हमारी फ़ोन पर कोई बातचीत नहीं हो। कह देना कि भाई एक दूसरे को जान ले, पहले बात करके इतने साल रह रहे हैं उसके बारे में जान लें। तो देखो अब हमारी शादी को सात साल हो जाएंगे अक्टूबर में, ना हमने पहले कभी एक दूसरे को देखा, ना हमने कोई बातचीत की थी, ना कुछ किया था। और हमारा रिश्ता देखो अब तक भगवान की दया से इतना बढ़िया चल रहा है, इतना बढ़िया चल रहा है। मैंने को भाई सबका ऐसा चला ना तो किसी लड़की ने दुख नहीं हुआ, किसी के माँ बाप ने दुख नहीं हुआ। मतलब इतने अच्छे मतलब भाई सोच इनकी, हर एक चीज़ किस क्या ही भी चीज़ का नून है कि भी बीड़ी का दारू का सिगरेट का कोई भी दिक्कत नहीं, कभी क्या ही चीज़ के लिए मना नहीं करते, कोई रोक टोक नहीं, इतने समझदार कि अगर गलती भी गलती हर किसी से होती है, जब लड़की दूसरे परिवार में जाते हैं तो भी एडजस्ट करने में टाइम लगा है। इन्होंने हमेशा मेरे को मतलब समझाया, सपोर्ट किया, कोई ऐसे नहीं ऐसे कर रहे, ठीक है तो ज़्यादा गुस्सा मत करे, कभी कोई गुस्सा आ जाए भी थोड़ा दूसरा एडजस्ट होने में टाइम लगता है, भाई सास बहू का हो गया किसी का, तो ये मेरे को समझाते हैं भाई ना ऐसे नहीं कराया करते, ऐसे ठीक है। ये मतलब कभी इन्होंने मेरे को डांटा नहीं भी, कभी गाली दे के मतलब ये नहीं कि मेरी इंसल्ट की हो, नहीं। इतना मतलब ये सात साल कैसे कट गए इनके साथ पता ही नहीं चला कि भाई बस किस्मत मतलब इतनी अच्छी निकली हुई यहाँ के कि भाई इतना बढ़िया परिवार मिला, इतना अच्छा हस्बैंड मिला। और आप देख रहे हो कि भाई हाँ भाई यहाँ तीन बेटियाँ होगी मेरे को प्यारी प्यारी सी, भाई परिवार पूरा हो गया। तीन बेटियां हैं मेरी, आज सबको पता है इस बात का। तो तीन प्यारी प्यारी बच्चियां हैं, इन्होंने कोई वो नहीं कि मेरी तीन बेटियां हमेशा खुश हैं अपने बच्चों के साथ, कि भी कोई बात जो मेरे को भगवान ने दे दिया।
वो अपना अच्छा है। कभी इन्होंने मेरे को भाई ये ऐसे बै तक नहीं बोला कि भाई मैं ही गुस्सा कर दूँ। कई बार तो मेरे को समझा कर, चाहे मैं कितने नाराज़ हो लूँ तो हमेशा मैं बोलूँ तो हमेशा कभी भी नाराज़ नहीं होगा, बोल पड़ा करना कोई बात नहीं। अरे एक नू कह नहीं फौजी तो दूर रहे हैं, जहीं तो इनका प्यार हुआ है, पास में आए तो सबके झगड़े हुए हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। देखो मैं इनके साथ भी रह कर आई हूँ आठ नौ महीने कश्मीर में, साथ भी रहे हैं वहाँ, कोई भी नहीं सास ससुर कोई भी ना, सिर्फ हम दोनों ही थे। कभी हमारी कोई वो नहीं, इन्होंने मेरे को ये बोला वो नहीं, तो कोई लड़ाई झगड़ा नहीं। अब तो ये पास में भी आ रहा है भाई, साल हो गया इनकी पोस्टिंग नज़दीक आई हुई है दिल्ली के, तो अप डाउन भी करते हैं, डेली भी आते हैं। एक साल में हमारा कोई वो नहीं। ये कहने की बात, जिसको निभाना होता है दूर भी निभाता, वो पास भी निभाता है। ये हमारी सोच का फ़र्क है सिर्फ एक कि भाई ये है वो है ना। हमारी कोई लव मैरिज थी, हमने तो एक दूसरे को देखा तक नहीं, इतने मॉडर्न ज़माने में कभी फ़ोन पर बात तक भी नहीं की, ये भी नहीं देखा भी कैसे अगले की सोच है कैसी नहीं। लेकिन बस भगवान के भरोसे सब कुछ और माँ बाप के भरोसे छोड़ के अपना जीवन आगे बढ़ा आगे बढ़ाया था कि भाई मैरिड लाइफ ऐसी होती है। और देखते देखते पता नहीं चला हम इतने बड़े हो गए, इतने समझदार हो गए कि भाई देखो आज हम सबको समझाते हैं कि ना नू नहीं करना चाहिए, नू करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, क्योंकि परिवार हो गया है भाई, हम भी बड़े हो गए हैं। जब बच्चों की हम माँ बन जाते तो हमें समझ अपने आप आ जाती है एडजस्ट होने में। देखो सबको टाइम लगता है, हम दूसरे घर में जाते हैं भाई उनको भी टाइम लगता है, आपको भी टाइम लगेगा। थोड़ा बस अंडरस्टैंडिंग का फ़र्क रखो, समझाओ। ये किसी के हस्बैंड होते भाई ये डांट देते हैं, ये और बेचारे को थोड़ा सा वो कर देते हैं, थोड़ा आप भी समझो कि भाई क्या रिश्ता कैसे निभाया जाता है कैसे नहीं। हर एक चीज़ में टाइम लगता है, लेकिन इम्पॉसिबल कुछ भी नहीं है। प्यार से हर एक चीज़ जीती जाती है भाई, मेरा इतना मानना है। गुस्से में सिर्फ लड़ाई होती है, कलेश होता है घर में, दूरियाँ होती है रिश्ते में। जितना प्यार से आप निभाओगे सारा परिवार आपको अच्छा लगेगा, वो भी आपकी इज्जत करेंगे, सब आपको प्यार करेंगे। तो मेरी सारी बहनों से मेरी यही है कि भाई अपना जिसका भी जो परिवार अपना हंसी खुशी रहो, हंसी खुशी जीवन व्यतीत करो। उनके हस्बैंडों को मैं यही बात बोलती कि अपनी वाइफ को समझो, उनको ये देखो उनको किस चीज़ की जरूरत है, वो क्यों नाराज़ हो है घर में। अगर वो किसी आपके ऊपर फ्रस्ट्रेशन निकाल रही है तो उसका ये मतलब कि आप उसकी बात सुनो, उसको समझो, उसको समझाओ और आप भी समझो मेरी बहन, दोनों के समझ से रिश्ता चलता है। ठीक है, मैं अपना बता रही हूँ, वो आप देखना भी देखो आपको कैसे वो करना है। लेकिन मेरा मेन मोटिव कि भाई यही कहना कि भाई दुखी मत रहा करो, हंसते रहा करो। जीवन में कितनी बड़ी प्रॉब्लम आ जाए, अपना परिवार के साथ, अपने हस्बैंड के साथ एक दूसरे मिल बांट के चला करो, क्योंकि मिल बांटने से हर एक दुख छोटा हो जाता है, हर एक टाइम जो बुरा चल रहा है वो भी बड़ा नहीं लगता अगर आप मिल बांट के वो करोगे और एक दूसरे की सलाह लेके। तो भाई बहुत अच्छी लाइफ होगी, बहुत बढ़िया। मैं ये कह रही हूँ, पैसा पूसा ये धन दौलत कुछ भी नहीं है, आपका रिश्ता अच्छा होना चाहिए, आपके हस्बैंड वाइफ का मतलब क्या एक बॉन्डिंग अच्छी होनी चाहिए, तो हर एक चीज़ आपको अच्छी लगेगी, हर एक मतलब नेगेटिविटी आएगी ही नहीं आपके मन में, हमेशा पॉजिटिव रहोगे तो। तो वही आज के लिए सिर्फ इतने, बहुत लंबी वीडियो होगी और आज बाहर बनाई है मैंने, थोड़ी पक्षी पक्षियों की आवाज़ आए तो वही इग्नोर कर दियो, क्योंकि आज मैंने सोचा बाहर बनाऊंगा, क्योंकि अंदर एसी तो है नहीं भाई हमारा, हम सिंपल आदमी है अपना, तो गर्मी लग थी तो इसलिए मैंने सोचा बाहर बनाऊँ। तो कमेंट करना अच्छे अच्छे, और कैसी लगी वीडियो ये भी बताना, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और मुझे बहुत ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करो, आपके सपोर्ट की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और इंस्टा पे भी मेरा चैनल है इंडियन फैशन कंपनी के नाम से पेज है, Anjali Gahlyan के नाम से भी पेज है, वहाँ पे भी आप जाकर उसको फॉलो कर सकते हो और अच्छी अच्छी वीडियो देख सकते हो। और भी मुझे ऐसे ही एनकरेज किया करो। तब तो मिलते हैं अपने ऐसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, धन्यवाद।